साथियों नमस्ते। तो आज हम अध्याय एक के जितने भी उदाहरण हैं वो सॉल्व करेंगे और इससे पहले के जितने भी वीडियोज हैं, यानी कक्षा दस का संपूर्ण syllabus जो है मैंने प्लेलिस्ट में अपलोड कर दिया है, तो आप प्लेलिस्ट में जाओ और सारी वीडियोस जो है आराम से देखो। तो यहाँ पर जो हमारा पहला प्रश्न है वो है, संख्याओं फोर की घात एन पर विचार कीजिए जहाँ एन एक प्राकृत संख्या है। अब प्राकृत संख्या क्या होती है, यानी वे संख्या जो एक से स्टार्ट होती है और अनंत तक चलती है। यानी यहाँ पर एन की जगह आपके एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ऐसी कोई भी संख्या, धनात्मक कोई भी संख्या आ सकती है। ठीक है, जांच कीजिए कि क्या एन का कोई ऐसा मान है जिसके लिए चार की घात एन अंक शून्य पर समाप्त होता है, है ना। यानी हमें क्या दिया है, हमें चार की, चार की घात एन दिया है। ठीक है, तो अब यहाँ पर मैं n की जगह कुछ भी रखूँ, जैसे मान लो n की जगह मैंने एक रख दिया, है ना, n बराबर कितना रख दिया, एक रख दिया, तो चार की घात एक बराबर मुझे क्या मिलेगा, चार मिलेगा। मान लो n की जगह मैंने दो रख दिया, तो चार की घात दो मुझे कितना मिलेगा, सोलह मिलेगा, है ना। तो यहाँ पर हम n एक, दो, तीन, चार ऐसा ही रख सकते हैं, यानी प्लस की संख्या ही रख सकते हैं, इसके अलावा कुछ भी नहीं रख सकते। तो इस n के कारण तो ये संख्या जीरो नहीं होने वाली। अब हम आते हैं संख्या चार पर। तो देखो चार हमारा जीरो हो सकता है या नहीं हो सकता है। तो हमने एक प्रमेय पढ़ी है चैप्टर एक में कि यहाँ पर संख्या जीरो कब बनती है। कोई भी संख्या जीरो तभी बनती है जब हम उसका गुणनखंड करते हैं, है ना। हम उसका क्या करते हैं, गुणनखंड। जैसे मान लो मैंने एक संख्या ली पैंतीस और मैंने इसके गुणनखंड किए, तो गुणनखंड करने पर यहाँ पाँच का भाग जा रहा है, पाँचों साते पैंतीस, और यहाँ भाग जा रहा है सात एकम सात, तो पैंतीस के गुणनखंड हुए पाँच इंटू सात। तो ये यहाँ पर संख्या जीरो नहीं बन रही है। क्यों नहीं बन रही है? क्योंकि इसके गुणनखंड में एक तो पाँच है और एक सात है। अब मैं विचार करता हूँ दस पर, ठीक है, तो दस के गुणनखंड क्या होंगे, दो इंटू पाँच, है ना। तो जब मैं दो इंटू पाँच कर रहा हूँ तो पीछे क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है। तो जीरो किस वजह से आ रहा है, तो क्योंकि इसके गुणनखंड में दो भी है और पाँच भी है, इस वजह से इसके पीछे जीरो आ रहा है। अब ये संख्या जीरो कब बन सकती है, जब इसके गुणनखंड में दो या पाँच आए, है ना। तो चलो हम चार के गुणनखंड करते हैं। तो चार के गुणनखंड क्या होते हैं, दो दूनी चार और दो एकम दो, यानी कि चार की जगह मैं लिख सकता हूँ दो इंटू दो और ऊपर घात हो गई एन, है ना। तो अब हम क्या देख रहे हैं, इसके गुणनखंड में दो तो है लेकिन पाँच नहीं है। अब दो है लेकिन पाँच नहीं है, तो इस वजह से हम कह सकते हैं कि चार की घात एन अंक शून्य पर समाप्त नहीं हो सकती। ये शून्य पर समाप्त कब होगी? ये शून्य पर समाप्त तभी होगी जब हमारे गुणनखंड में दो भी आए और पाँच भी आए, है ना। तो हम यहाँ लिखेंगे चार की घात एन के अभाज्य गुणनखंड में, अभाज्य गुणनखंड में पाँच नहीं है, है ना, दो तो है लेकिन पाँच नहीं है, इसलिए इसलिए यह शून्य पर शून्य पर समाप्त नहीं होगी। बस यही हमारे पहले प्रश्न का आंसर हो जाएगा। उदाहरण दो है, संख्याओं छः और बीस के अभाज्य गुणनखंड विधि से एचसीएफ और एलसीएम ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर हमें छः और बीस के पहले तो अभाज्य गुणनखंड करने, तो चलो अभाज्य गुणनखंड करते हैं। छः के अभाज्य गुणनखंड करने हैं तो देखो ये सम संख्या है, इसमें दो का भाग जाएगा, दो या छः होता है। अब ये विषम संख्या है तो हम इसमें तीन का भाग देंगे, तीन एकम तीन। यानी कि यहाँ पर मैंने जो संख्या छः है इसके गुणनखंड किए तो हमें क्या मिले, दो गुणा तीन मिला। फिर दूसरी संख्या हमारी बीस है, चलो बीस के भी हम अभाज्य गुणनखंड करते हैं तो दो का भाग जाएगा क्योंकि ये सम संख्या है, है ना, तो दो दाए बीस होता है। फिर ये सम संख्या है तो दो का भाग जाएगा, दो पंजे दस होता है। अब ये विषम संख्या है तो सीधा इसमें पाँच का भाग देंगे, पाँच एकम पाँच। यानी बीस के हमने गुणनखंड किए तो हमें क्या मिला, हमें मिला दो इंटू दो, है ना, दो इंटू दो मतलब दो की घात दो, फिर इंटू पाँच, है ना, यहाँ कुछ नहीं है, घात तो एक है। अब हमें क्या चाहिए, एच सी एफ चाहिए और एल सी एम चाहिए। तो चलो पहले हम एच सी एफ निकालते हैं। छः और बीस का एच सी एफ क्या होगा, तो हमें पता है कि जब हम इनके अभाज्य गुणनखंड करते हैं तो हमें कॉमन संख्या देखनी है। तो यहाँ पर देखो कॉमन क्या है, दो है। अब ऊपर यहाँ दो की घात एक है, नीचे दो की घात दो है, तो हमें छोटी घात लेनी है, है ना, यानी दो की घात एक लेनी है। दो की घात एक की मतलब आंसर कितना हो गया इसका, दो हो गया। यानी कि जब भी हमें एच सी एफ ज्ञात करना हो तो उनके अभाज्य गुणनखंड में जो उभयनिष्ठ अंक है उसकी सबसे छोटी घात लेनी है, वही हमारा क्या होगा, एच सी एफ होगा। और छः और बीस का एल सी एम क्या होगा, तो एल सी एम यहाँ पर हमें सभी घातों को लेना है और कोई उभयनिष्ठ है, संख्या है तो उसकी बड़ी घात लेना है। जैसे यहाँ पर देखो दो की घात एक है और नीचे दो की घात दो है, तो इसमें हमें बड़ी संख्या लेनी है। बड़ी संख्या क्या है, दो की घात दो, तो इसमें दो की घात दो आएगा। फिर यहाँ तीन है और यहाँ पाँच है, तो इनको भी हमें शामिल करना है। यानी प्रत्येक अभाज्य गुणनखंड एलसीएम में हमें शामिल करना है और अगर उभयनिष्ठ कोई अभाज्य गुणनखंड आता है तो उसकी बड़ी घात को लेना है। ठीक है, अब इनका गुणा करो तो देखो दो की घात दो का मतलब होता है चार, दो दूनी चार, चार का तीन से गुणा करो चार त्रिया बारह, बारह का पाँच से गुणा करो तो बारह पंजे साठ। ये हमारा क्या हो गया एलसीएम का आंसर और ये हमारा क्या हो गया एचसीएफ का आंसर।
दूसरा तरीका भी आप एग्जाम में कर सकते हो, जैसे हम क्लास सिक्स सेवन में करते थे, है ना। एचसीएफ ज्ञात करने के लिए क्या करते थे, पहले इनके अभाज्य गुणनखंड करते थे अलग अलग एचसीएफ ज्ञात करने के लिए। तो यहाँ पर देखो दो है और इसमें भी दो है, इन दोनों में दो जो अभाज्य गुणनखंड है वो कॉमन है, इसलिए इसका एचसीएफ दो आएगा। और एलसीएम कैसे ज्ञात करते थे हम, तो एलसीएम ज्ञात करने के लिए हम छः और बीस को एक साथ लिखते थे, है ना। फिर इन दोनों, ये दोनों सम संख्या है तो इसमें दो का भाग जाएगा, दो तिया छः, दो दाए बीस, है ना। फिर ये सम संख्या है तो अभी भी हम दो का भाग देंगे। ये विषम संख्या है, इसमें दो का भाग नहीं जा रहा है तो इसको वापस लिख दो। और इसमें भाग जा रहा है, कितनी बार जा रहा है दो का भाग, पाँच बार। अब इन दोनों में इसमें तीन का भाग जा रहा है तो पहले हम तीन का भाग देंगे, तीन एकम तीन। अब इसमें तीन का भाग नहीं गया तो इसको नीचे लिख देंगे। अब पाँच का भाग जा रहा है तो पाँच एकम पाँच। जब नीचे एक एक आ जाए तो ये हमारा समाप्त हो गया। अब छः और बीस का हमें एलसीएम चाहिए, है ना, तो इन सबका हम गुणा करेंगे, दो दूनी चार, है ना। एक बार लिख देते हैं दो इंटू दो, फिर तीन इंटू पाँच, सबका गुणा करो, दो दूनी चार, चार त्रिया बारह और बारह पंजे साठ। तो एग्जाम में आप ऐसे भी कर सकते हो, है ना। मेरे ख्याल से आपको दोनों ही समझ में आ गए होंगे, जो अच्छा लगे वो आप एग्जाम में कर सकते हो। उदाहरण तीन है, अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा 96 और 404 का एचसीएफ ज्ञात कीजिए और फिर इनका एलसीएम भी ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर हमें एक तो संख्या दी है छिन्नू, दूसरी संख्या में दी है 404। इनको हमें अभाज्य गुणनखंड के रूप में लिखना है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, दोनों का अभाज्य गुणनखंड कराएंगे। देखो ये सम संख्या है, दो का भाग जाएगा, आप भाग देना, मैं इसको डायरेक्ट कर रहा हूँ। तो भाग यहाँ जाएगा दो चौके आठ, पीछे बचा एक, दो अट्ठे सोलह। फिर ये सम संख्या है, दो का भाग जाएगा, दो दूनी चार और दो चौक आठ। फिर सम संख्या है, दो का भाग जाएगा, दो एकम दो, दो दूनी चार। फिर भाग देंगे दो का तो दो छंग बारह, फिर भाग देंगे दो का तो दो त्रिया छः, अब भाग जाएगा तीन का, तीन एकम तीन। तो यहाँ दो कितनी बार आया, एक दो तीन चार पाँच, तो हम इसको लिख सकते हैं दो की घात पाँच और गुणे में तीन, है ना। फिर चार सौ चार के अभाज्य गुणनखंड करो तो चार सौ चार, इसमें सम संख्या है, दो का भाग जाएगा, दो दूनी चार, फिर जीरो, दो दूनी चार, फिर दो का भाग जाएगा, दो एकम दो और दो एकम दो, ठीक है। अब एक सौ एक जो है वो खुद अभाज्य संख्या है, तो इसमें सीधा एक सौ एक का भाग जाएगा, एक सौ एक का एक सौ एक में भाग एक बार जाएगा। तो यहाँ दो दो बार आ रहा है, तो इसको हम दो की घात दो लिखेंगे और गुणे में ये कितना है एक सौ एक, तो यहाँ एक सौ एक लिखेंगे। इनको, इनके हमने क्या कर दिए, अभाज्य गुणनखंड कर दिए। अब मुझे इनका क्या चाहिए, पहले तो एच सी एफ चाहिए।
तो हम इनका एचसीएफ निकालेंगे। तो देखो एचसीएफ क्या होता है, हमें इसमें कॉमन उभयनिष्ठ अभाज्य गुणनखंड देखना है। तो दो इसमें है, दो इसमें भी है, तो ये इसका उभयनिष्ठ अभाज्य गुणनखंड हो गया। अब इसकी दो घात दो की घात पाँच है, इसकी घात दो की घात दो है, है ना। छोटी घात कौन सी है, नीचे वाली, तो यही हमारा उत्तर हो जाएगा दो की घात दो। दो की घात दो का मतलब दो गुणा दो यानी कि चार, यानी इनका एचसीएफ कितना आ गया, चार आ गया। अब हमें एलसीएम भी चाहिए, है ना। तो एलसीएम निकालने के दो तरीके हैं, एक तो आप इसमें से निकाल दो, है ना, और दूसरा तरीका है आप सूत्र से निकाल दो। तो हम क्या करेंगे, पहले हम इससे निकाल देते हैं। तो यहाँ पर देखो आपको प्रत्येक अभाज्य गुणनखंड लेना है और अगर कोई कॉमन है तो बड़ी घात लेनी है। तो यहाँ बड़ी घात क्या है, दो की घात पाँच, ये हमें लेना है, ये हमें नहीं लेना है, ये भी लेना है तीन और एक सौ एक भी लेना है। अब इन सबका गुणा कराना है। तो देखो दो की घात पाँच कितना होता है, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह और सोलह दूना बत्तीस, तो ये हो गया बत्तीस। फिर बत्तीस का हम तीन से गुणा करेंगे, तो चलो करते हैं। बत्तीस का तीन से गुणा, तीन दूनी छः, तीन त्रिया नौ। फिर हमें किससे गुणा करना है, एक सौ एक से। तो एक सौ एक का हमें नाइन्टी सिक्स से गुणा करना है, छः एकम छः जीरो, छः एकम छः इंटू नौ एकम नौ जीरो, नौ एकम नौ, जोड़ेंगे तो छः नौ छः नौ। तो हमारा जो एलसीएम निकल के आया वो कितना आया, वो आया नौ छः नौ छः। ठीक है, दूसरा तरीका है, हम चाहे तो इसका एलसीएम जो है सूत्र से भी ज्ञात कर सकते हैं। अब सूत्र से कैसे करेंगे, तो देखो हमने एक फॉर्मूला पढ़ा था इंट्रोडक्शन वाली वीडियो में कि H C F into L C M जो है वो ए इंटू बी के बराबर होता है। अभी ए और बी क्या है, ये हमारी दी हुई संख्याएं हैं, है ना। तो एच सी एफ तो हमने निकाल दिया, एच सी एफ कितना है चार, तो एच सी एफ की जगह आ गया चार। एल सी एम हमें ज्ञात करना है तो एल सी एम की जगह एल सी एम। ए हमारा, इन दोनों में से कोई एक संख्या ले लो, मैंने 96 ले लिया, है ना, इंटू बी हमारा क्या हो गया, 404 हो गया। अब हमें एलसीएम ज्ञात करना है तो ये चार किस में है, गुणे में, उधर भेजेंगे किसमें चला जाएगा, भाग में। तो ये हो गया एलसीएम बराबर 96 इंटू फोर हंड्रेड फोर। अब ये गुणे में है तो भाग, भाग का मतलब बट्टा, तो ये बट्टे के नीचे जाएगा चार। अब देखो यहाँ चार का भाग जा रहा है, है ना, तो चार का भाग देंगे, चार एकम चार, फिर जीरो और चार एकम चार। अभी हमने 96 और 101 का मल्टीप्लाई कराया था, गुणा कराया था, है ना, तो एलसीएम करने पर ये हमें मिलेगा 9696। ठीक है, यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो ये दोनों तरीके हैं आपके पास एलसीएम ज्ञात करने के, है ना।
उदाहरण चार है, संख्या छः, बहत्तर और 120 का अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा एचसीएफ और एलसीएम ज्ञात कीजिए। तो हमें संख्या एक तो दी है छः, एक दी है बहत्तर और एक दी है 120। इनके हम क्या करेंगे, अभाज्य गुणनखंड करेंगे। तो हमें रफ कॉपी में छः के अभाज्य गुणनखंड करने हैं। तो ये देखो सम संख्या है, दो का भाग जाएगा, दो त्रिया छः, फिर ये विषम संख्या है, तीन का भाग जाएगा, तीन एकम तीन, है ना। तो छः के गुणनखंड हमें क्या मिले, दो गुणा तीन। फिर हम बहत्तर के अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो सेवेंटी टू जो है वो एक सम संख्या है, इसमें दो का भाग जाएगा, तो दो त्रिया छः, पीछे बचा एक, दो छंग बारह, फिर सम संख्या है, दो का भाग देंगे, दो एकम दो, पीछे बचा एक, दो अटे सोलह, फिर सम संख्या है, दो का भाग देंगे, दो नम अठारह। अब ये विषम संख्या है, इसमें तीन का भाग जाता है, तो तीन का भाग देंगे, तीन त्रिया नौ, फिर तीन का भाग देंगे, तीन एकम तीन। तो यहाँ देखो दो कितनी बार आ रहा है, तीन बार, तो इसे हम लिख सकते हैं दो की घात तीन, है ना। ये हो जाएगा दो की घात तीन और गुणे में तीन दो बार आ रहा है तो इसको लिखेंगे तीन की घात दो। फिर एक सौ बीस है तो हम एक सौ बीस के अभाज्य गुणनखंड करेंगे। तो देखो सम संख्या है, दो का भाग जाएगा, दो छंग बारह और जीरो आएगा, फिर दो का भाग जाएगा, दो त्रिया छः और जीरो आएगा। अभी भी सम संख्या दो का भाग देंगे, कितनी बार जाएगा, पंद्रह बार। अब ये विषम संख्या और इसमें तीन का भाग जाता है तो तीन का भाग देंगे, तीन पंजे पंद्रह, फिर ये पाँच है, पाँच का भाग जाता है, पाँच एकम पाँच। तो यहाँ भी दो हमें तीन बार मिला तो ये हो गया दो की घात तीन, और तीन एक बार मिला तो ये हो गया तीन इंटू पाँच एक बार मिला तो हो गया पाँच। अब पहले हमें छः, बहत्तर और एक सौ बीस का एच सी एफ चाहिए, है ना। तो एच सी एफ क्या होता है, हमें कॉमन फैक्टर ढूंढना है। तो देखो दो इसमें है, इसमें है, इसमें है, तो दो कॉमन हो गया। तीन भी तीनों में है तो तीन भी कॉमन है, पाँच कॉमन नहीं है क्योंकि पाँच केवल एक सौ बीस में है, ठीक है। अब कॉमन में भी हमें कौन सी लेनी है, सबसे छोटी घात वाला लेना है। तो यहाँ सबसे छोटी घात का क्या है, दो की घात एक है। तो एच सी एफ के केस में हमें कॉमन फैक्टर में से सबसे छोटी घात वाला लेना है, दो की घात एक यानी कि दो। यहाँ भी सबसे छोटी घात क्या है, तीन की घात एक यानी कि तीन, है ना। दोनों का गुणा करो तो दो त्रिया छः, ये इसका क्या हो जाएगा, इन तीनों का एच सी एफ हो जाएगा। एच सी एफ का मतलब होता है वह बड़ी से बड़ी संख्या जो दी गई संख्याओं को विभाजित कर दे, यानी इनका भाग पूरा पूरा चला जाए, ठीक है। अब इन सभी में दो का भाग भी जाता है, तीन का भी भाग जाता है, छः का भी जाता है, लेकिन हमें बताना है बड़ी से बड़ी संख्या, तो बड़ी से बड़ी संख्या क्या है, छः। इससे बड़ी कोई संख्या नहीं होगी जो इनको विभाजित कर सकती है, ठीक है। फिर हमें चाहिए छः, बहत्तर और एक सौ बीस का एलसीएम।
है ना। तो एलसीएम कैसे निकालना है, हमें जो कॉमन फैक्टर है उसमें बड़ी घात लेनी है, यानी सभी फैक्टर लेने हैं, लेकिन अगर कोई कॉमन है तो बड़ी घात लेनी है। तो यहाँ पर देखो दो की घात दो जो है वो कॉमन है, सभी में है, लेकिन बड़ी घात क्या है तीन, तो हमें यहाँ दो की घात तीन को लेना है। फिर यहाँ देखो तीन भी सभी के अंदर है, लेकिन बड़ी घात क्या है तीन की घात दो, तो हमें तीन की घात दो लेना है। पाँच इसमें है वो भी हमें लेना है, है ना। अब दो की घात तीन जो है, जब इसको हम खोलेंगे तो ये होगा दो इंटू दो इंटू दो, है ना। गुणा करेंगे तो दो दूनी चार, चार दूनी आठ, यानी दो की घात तीन को हम आठ लिख सकते हैं। तीन की घात दो यानी तीन इंटू तीन, तीन त्रिया नौ, और ये हो गया पाँच। गुणा करेंगे इनका तो आठ नम बहत्तर, और बहत्तर का हमें पाँच से गुणा करना है तो पाँच दूनी दस, हासिल का एक, सात पंजे पैंतीस और एक छत्तीस। उत्तर कितना आ गया तीन सौ साठ, यानी इन तीनों संख्याओं का एलसीएम कितना हो गया तीन सौ साठ हो गया। अब एलसीएम का मतलब क्या होता है, एलसीएम का मतलब होता है इन तीनों संख्याओं के पहाड़े में वह छोटी से छोटी संख्या जो तीनों के अंदर मिल जाए। तो इन तीनों के पहाड़े में तीन सौ साठ ऐसी संख्या है जो सबसे पहले आएगी। इससे बड़ी संख्या और भी हो सकती है, लेकिन तीन सौ साठ सबसे पहले आएगा जो तीनों के पहाड़ों में होगा। ठीक है, ये एलसीएम का मतलब होता है। ये सारा हमारा रफ काम है, हमें केवल एग्जाम में इतना सा करना है। अब देखो उदाहरण पाँच है, रूट तीन एक अपरिमेय संख्या है, इसको हमें सिद्ध करना है। तो देखो मैं इसको ज़्यादा डिटेल में नहीं समझाऊंगा क्योंकि जो इंट्रोडक्शन वाली वीडियो है उसमें मैंने पूरे डिटेल में इसको समझाया है। अब इसको केवल मैं सॉल्व करूंगा। और सॉल्व कैसे करना है, सबसे पहले हम एक गलत परिकल्पना करेंगे। हम मानेंगे माना रूट तीन एक परिमेय संख्या है, ठीक है, परिमेय संख्या है। और जब रूट तीन एक परिमेय संख्या है तो इसको मैं p बट्टा q के रूप में लिख सकता हूँ, है ना, यानी बट्टे के रूप में लिख सकता हूँ। तो इसको मैं a बट्टा b के रूप में लिख देता हूँ। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं कि भाई रूट तीन एक परिमेय संख्या है, इसका मतलब इसको मैं बट्टे के रूप में लिख सकता हूँ। ये ए बी जो है वो क्या है, तो हम लिखेंगे जहाँ ए कॉमा बी जो है वो सह अभाज्य संख्या है। अब ये चीज़ क्या होती है वो मैंने इंट्रोडक्शन वाली वीडियो में बता, बता दी है। तो अगर आपको ये सारी डिटेल समझनी है तो आप इंट्रोडक्शन वाली वीडियो देख लेना, ठीक है। और यहाँ पर b जो है वो हमारा क्या नहीं होना चाहिए, जीरो नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इनके दोनों तरफ वर्ग करेंगे, है ना। तो यानी दोनों तरफ वर्ग करेंगे तो यहाँ रूट तीन का भी वर्ग होगा और ए बटा बी का भी क्या होगा, वर्ग होगा। मैंने क्या करा, दोनों तरफ वर्ग कर दिया। ऐसा हम गणित के अंदर कर सकते हैं। बराबर के साइड में हम कोई भी संख्या जोड़ सकते हैं, कोई भी घटा सकते हैं, वर्ग कर सकते हैं, गुणा कर सकते हैं, भाग कर सकते हैं, है ना। लेकिन बराबर के दोनों तरफ हम कर सकते हैं, ऐसा हम गणित में कर सकते हैं। अब रूट तीन का जब हम वर्ग करेंगे तो वर्ग से वर्गमूल हट जाएगा, क्या मिल जाएगा, तीन मिल जाएगा।
इसका वर्ग करेंगे तो ए का भी ये वर्ग हो जाएगा और बी का भी ये क्या हो जाएगा, वर्ग हो जाएगा। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ बी जो है वो भाग में है, इसको उधर भेजूंगा तो ये गुणे में चला जाएगा, यानी ये हो जाएगा तीन गुणा बी का वर्ग बराबर ए का वर्ग, ठीक है। अब तीन को एक काम करते हैं, ये गुणे में है, इसको इधर भेज देते हैं, ये भाग में चला जाएगा, तो हमें मिल गया बी स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर बटा तीन। अब हमने एक परिमेय पढ़ी थी कि जब भी ऐसा होता है तो हम क्या लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं कि जो तीन है वो ए स्क्वायर को विभाजित करता है, विभाजित करता है, यानी कि इस कोई भी संख्या होगी ए स्क्वायर, इसमें मैं तीन का भाग दूंगा तो भाग पूरा पूरा जाएगा, तो ए स्क्वायर में भाग जाएगा तो ए में भी पूरा पूरा भाग जाएगा, ऐसी हम परिमेय पढ़ चुके हैं, है ना। तो यहाँ पर लिखेंगे क्योंकि तीन जो है वो ए स्क्वायर को विभाजित करता है, ठीक है, इसलिए इसलिए तीन ए को भी विभाजित करेगा, विभाजित करेगा, ठीक है। चलो अब इसके आगे सॉल्व करना है, कैसे करना है तो देखो अब हमने क्या लिखा भाई, तीन ए स्क्वायर को विभाजित करता है तो तीन ए को भी विभाजित करेगा। अब विभाजित कोई संख्या कब होती है, जब इसमें तीन का गुणनखंड होता है तभी तो ये विभाजित होता है। समझना इसको, जैसे मैं मान लो मैंने एक संख्या ले ली नौ, ठीक है, नौ का अगर मैं गुणनखंड करूँ तो क्या होता है, तीन गुणा तीन होता है। अब नौ में तीन का भाग जाएगा, क्यों? क्योंकि इसके गुणनखंड में तीन गुणा तीन है तो तीन से तीन कटेगा तभी तो तीन का भाग जाएगा, है ना। और नौ में तीन का भाग जा रहा है तो तीन में भी तीन का भाग जाएगा, यही परिमेय हमने यहाँ लिखी है, है ना। तो इसका मतलब है कि इसमें इसके गुणनखंड में कहीं ना कहीं तीन है, इसलिए तीन का भाग जा रहा है। तो अब हम यहाँ आगे क्या लिखेंगे, आगे लिखेंगे माना, आपको इसके नीचे करना है माना, हम यहाँ ए जो है ये ए उसको हम लिख देते हैं तीन सी। तीन सी क्यों लिखेंगे, हमने इसको इसके गुणनखंड में लिख दिया, यानी तीन इंटू सी। जब मैं सी को तीन से गुणा कराऊंगा तो मुझे वापस ए मिल जाएगा। और यहाँ मैंने तीन क्यों लिखा, क्योंकि ये तीन से विभाजित है, इसका मतलब इसमें तीन का एक गुणनखंड है, है ना। तो ऐसा मैं लिख सकता हूँ। तो जब ए को मैं तीन सी मानूंगा तो मुझे क्या मिलना है, मुझे क्या मिलना है, देखो यहाँ पर मैं समीकरण इसको एक लिख देता हूँ। अब समीकरण एक में जो है मैं ए का मान लगाऊंगा, है ना। तो हमारे पास क्या है, बी स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर बट्टा तीन है, और ए मैंने क्या मान लिया, तीन सी, तो ए की जगह यहाँ पर आ जाएगा तीन सी, है ना। अब तीन सी का वर्ग, है ना, यानी कि तीन सी का तीन सी से गुणा बट्टा तीन, ठीक है। अब इनको गुणा करो तो गुणा करने पर हमें मिलेगा तीन का तीन से गुणा नौ और सी का वर्ग हो गया सी की घात दो बट्टा तीन, ठीक है। आप चाहो तीन से तीन एक बार काट भी सकते हो, तो यहाँ हमें क्या मिल गया, तीन मिल गया, यानी कि तीन सी का स्क्वायर मिल गया, है ना, और ये मैंने काट दिया, ठीक है। क्या मिल गया, यहाँ लिख देता हूँ, तीन सी स्क्वायर हमें मिल गया। तीन से तीन कट गया तो हमें क्या मिल गया, तीन और सी का सी से गुणा सी स्क्वायर मिल गया, यानी हमें फाइनली मिल गया बी स्क्वायर बराबर तीन सी स्क्वायर, ठीक है। अब मैं ये जो तीन गुणे में है वो उधर भेज देता हूँ, तो ये गुणे में है तो इधर भाग में आ जाएगा, यानी हमें मिलेगा बी स्क्वायर बट्टा तीन बराबर सी स्क्वायर, है ना। अब बी स्क्वायर बट्टा तीन का मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ कि चूंकि तीन जो है वो बी स्क्वायर को विभाजित करता है, विभाजित करता है, इसलिए तीन बी को भी को भी विभाजित विभाजित करेगा, है ना। अब हमने ए और बी क्या ली, सहअभाज्य संख्या ली। सहअभाज्य संख्या का मतलब इनमें कोई भी कॉमन फैक्टर दोनों में नहीं होता है, जबकि दोनों में ही हमें एक कॉमन फैक्टर मिल रहा है और वो क्या है, तीन। दोनों ही तीन से विभाजित हो रहे हैं, जबकि ए और बी में कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होना चाहिए था, है ना, जो कि क्या है, विरोधाभास है। तो हम यहाँ नीचे लिखेंगे जो कि विरोधाभास है, जो कि विरोधाभास है, विरोधाभास है, अतः अतः ये विरोधाभास है, इसका मतलब मैंने यहाँ गलत कर कल्पना की है, रूट तीन अपरिमेय हो ही नहीं सकती, रूट तीन क्या होगी, अपरिमेय होगी, अतः रूट तीन एक अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है। अगर आपको समझ में नहीं आया तो आप इंट्रोडक्शन वाली वीडियो देखना, आपको वहाँ पर सब कुछ समझाने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। प्रश्न छः है, दर्शाइए कि पाँच माइनस रूट तीन एक अपरिमेय संख्या है, यानी कि इसको भी हमें अपरिमेय प्रूफ करना है। तो हम क्या करेंगे, माना पाँच माइनस रूट तीन एक परिमेय संख्या है, और जब ये परिमेय संख्या है तो इसको मैं बट्टे में लिख सकता हूँ, यानी कि पाँच माइनस रूट तीन बराबर को मैं ए बट्टा बी लिख सकता हूँ। अच्छा, जहाँ ए और बी हमारी क्या है, सह अभाज्य संख्या है और बी हमारा जीरो नहीं होना चाहिए। अब हम क्या करेंगे, रूट तीन को उधर भेज देंगे ताकि ये माइनस का क्या हो जाए, प्लस हो जाए, और ये हम उधर भेज देंगे तो ये प्लस का क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, यानी पाँच अपनी जगह पर है ना, ए बट्टा बी को मैं उधर भेजूंगा तो ये प्लस का क्या हो जाएगा, माइनस का ए बट्टा बी हो जाएगा, ये माइनस का रूट तीन है, उधर जाएगा तो प्लस का रूट तीन हो जाएगा। अब ये बट्टे वाली संख्या है तो हम इसका क्या लेंगे, लसप लेंगे, है ना। तो लसप लेने के लिए यहाँ नीचे बट्टा एक लिख देता हूँ मैं। लसप कैसे लेना है, बी का एक से गुणा करना है बी, अब क्रॉस गुणा करना, तो क्रॉस गुणा बी का पाँच से गुणा पाँच बी माइनस एक का ए से गुणा ए बराबर रूट तीन। अब देखो ए और बी हमारी सह अभाज्य संख्या, यानी ए और बी की जगह मैं कोई भी संख्या रखूंगा, तो ए और बी की जगह कोई भी संख्या रखूंगा तो है ना, तो यहाँ बी का पाँच से गुणा होगा तो हमें एक परिमेय संख्या मिलेगी। ए एक परिमेय संख्या है, बी भी एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या से परिमेय संख्या घटाऊंगा तो परिमेय संख्या ही मिलेगी, यानी कि इस साइड में कुल मिला के मुझे एक परिमेय संख्या ही मिलनी है। तो इधर मेरा क्या है, परिमेय संख्या है, और इधर मेरा क्या है, अपरिमेय संख्या है, ठीक है। और क्यों, क्यों है अपरिमेय, क्योंकि अभी हमने प्रूफ किया इसको, है ना। क्या परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या आपस में बराबर हो सकती है? नहीं हो सकती। कभी भी कोई भी चीज़ बराबर कब होती है, जब वो एक जैसी होती है, और ये दोनों एक जैसे नहीं है, इसलिए हम कहेंगे यह विरोधाभास है। यह क्या है, विरोधाभास है, यह विरोधाभास है। अतः, अतः पाँच माइनस रूट तीन एक अपरिमेय संख्या है, यानी जो हमने कल्पना करी है वो गलत कल्पना करी है, ठीक है। हम कह सकते हैं कि पाँच माइनस रूट तीन क्या है, एक अपरिमेय संख्या ही है। अब हमारा अंतिम उदाहरण है सात, ठीक है। और वीडियो जो आपको अगर पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक करने में कंजूसी नहीं करना है, और अगर आपको ज़्यादा पसंद आए तो आप अपने दोस्तों को भी शेयर करो कि इस यूट्यूब से पढ़ो, इसमें बहुत अच्छा समझाते हैं, है ना। और अच्छे अच्छे कमेंट ज़रूर करो। मैं कमेंट का रिप्लाई तो नहीं कर सकता क्योंकि बहुत सारे कमेंट मेरे पास आते हैं, लेकिन जब मैं उनको देखता हूं तो मुझे खुशी होती है, है ना। तो आप कमेंट ज़रूर करना। चलो प्रश्न है, दर्शाइए कि तीन रूट दो एक अपरिमेय संख्या है। तो फिर से हमें इसको प्रूफ करना है, तो हम क्या मानेंगे, माना तीन रूट दो एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है, ठीक है। और जब ये परिमेय है तो हम क्या लिख सकते हैं कि तीन रूट दो को हम ए बटा बी के रूप में लिख सकते हैं, और ए बी जो है वो सह अभाज्य संख्या है, सह अभाज्य संख्या है, ठीक है। और बी हमारा क्या नहीं होना चाहिए, जीरो नहीं होना चाहिए। अब मुझे यहाँ पर एक तरफ परिमेय रखना है, दूसरी तरफ अपरिमेय रखना है, तो ये तो सिंपल है। यहाँ तीन गुणे में है तो ये भाग में यानी कि बी के साथ गुणे में चला जाएगा। तो इधर मेरा बच्चा रूट दो और इधर मेरा ए बटा बी था, ये गुणे में था तो बी के साथ ये भाग में आ जाएगा, यानी कि तीन गुणा बी हो जाएगा। अब ए और बी हमारी सहअभाज्य संख्या है, तो जब ए और बी का मान हम यहाँ रखेंगे तो हंड्रेड परसेंट हमें क्या मिलना है, यहाँ हमें एक परिमेय संख्या ही मिलनी है।
ठीक है, और ये मेरा क्या है, अपरिमेय संख्या है। ये भी हम इंट्रोडक्शन वाली वीडियो में प्रूफ कर चुके हैं कि रूट दो एक अपरिमेय है। ठीक है, अब क्या परिमेय और अपरिमेय बराबर हो सकता है? नहीं हो सकता। तो हम कहेंगे यह विरोधाभास है, यह विरोधाभास है, अतः अतः तीन रूट दो एक अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है। ठीक है, तो अगर मेरे वीडियोज आपको पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों को शेयर करो। Thank you.